नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि जानते हैं आप, 18वीं लोकसभा चुनाव चल रहा है और इस चुनाव को ध्यान में रखते हुए हम लोग चुनावी दंगल के एक स्पेशल कार्यक्रम में विभिन्न मुद्दों पर बात करते हैं। जैसा कि आप लोगों ने ही पूछा था कि EVM पर एक लेक्चर लेकर के आइए, और EVM के साथ मैं देख रहा था कि कुछ लोगों ने ये लिखा कि VVPAT क्या होता है, इसके विषय में भी बताइए। तो चलिए आज के लेक्चर में हम यही बात करेंगे कि EVM और EVM के साथ एक और चीज़ होता है, उसमें एक कंट्रोल यूनिट होता है, ठीक है, और दूसरा एक VVPAT कहाँ से आकर के जुड़ गया, तो इन सब चीज़ों पर विस्तार से बात करेंगे। देखिए, जब पहले चुनाव होता था ना, तो उस वक्त क्या होता था, बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाता था, यानी कि कागज होता था, उस पर पार्टी का चुनाव चिन्ह वगैरह लिखा होता था और वो मुहर डाल करके एक बक्से में गिरा दिया जाता था। ये लंबे समय तक चलता रहा, लेकिन 90 के दशक में, 80 के दशक में ये देखा गया कि इस चुनाव में इसके वजह से काफ़ी धांधली होने लगा, ठीक है। लोग जो है बैलेट पेपर में इंक डाल देते थे, बक्से को नदी में फेंक देते थे, बहुत तरह की जो है लापरवाही होने लगी, धांधली होने लगा और चुनाव इससे प्रभावित होने लगा, यानी कि आप कह सकते हैं पारदर्शी चुनाव नहीं होने लगा। तो इसको लेकर के चुनाव आयोग जो है लंबे समय से विचार कर रही थी कि क्यों ना जिस देश में हम रह रहे हैं वह जो है दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, तो चुनाव पूरी तरह से पारदर्शी ढंग से हो, इसके लिए एक तकनीक विकसित करने की बात की गई और यही आगे चल कर के आता है EVM के रूप में, ठीक है। समय के साथ EVM के साथ विवाद भी जुड़ता गया, इन सब चीज़ों पर हम बात करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले समझते हैं कि ये जो ectronic वोटिंग मशीन यानी कि EVM क्या होता है, इसको समझ लीजिए। देखिए, इसका जो प्रयोग है, EVM का सबसे प्रयोग जो है 1982 में केरल के परवूर विधानसभा चुनाव में किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो EVM है एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक साधन है, एक टूल्स है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये देखिए, ये जो है तो ये पूरी तरह से एक मशीन होता है। अब यहाँ पर चुनाव चिन्ह दिया गया है, ये जो आपको दिख रहा होगा विभिन्न पार्टियों का, यहाँ पर नाम दिया गया है। नोटा का विकल्प जो होता है यहाँ पर सबसे अंत में रहता है, और यहाँ पर जो चुनाव चिन्ह दिया है, नाम दिया है, उसके आगे एक बटन होता है। तो आपको जब वोट डालना है, जैसे देखिए ये व्यक्ति जो है यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं, तो जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो यहाँ पर वोट पड़ेगा तो ये कलरफुल हो जाएगा, आपको दिखेगा कि हाँ आपने यहाँ पर वोट डाल दिया है अमुक पार्टी को, या जो भी चुनाव चिन्ह यहाँ पर दिया हुआ है। ये पूरी तरह से तैयार किया जाता है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझिए, जैसा मैंने कहा था कि EVM के लिए दो यूनिट तैयार किया जाता है। एक यूनिट होगा कंट्रोल यूनिट, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो कंट्रोल यूनिट जो होता है वह यहाँ मतदाता के पास नहीं रखा जाता है, बल्कि जो भी पीठासीन अधिकारी होते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर जो होता है, उसके पास कंट्रोल यूनिट होता है, ठीक है। और बैलेट यूनिट, तो बैलेट यूनिट जो है वह इसे कहा जाएगा।
तो वैलेट यूनिट जो है वो मतदाता के पास होता है, यानी कि एक कमरा होता है जहां ये रखा जाता है, मतदाता वहां जाते हैं और फिर जो मैंने प्रोसेस बताया अपने इच्छा अनुसार जो है वहां पर वोट डालते हैं इस तरह से। अब ये दोनों जुड़ा कैसे होगा, तो एक केबल के जरिए इस दोनों को जोड़ दिया जाता है। ठीक है, EVM की कंट्रोल जो है, जैसा कि पहले मैंने कहा कि एक रिटर्निंग ऑफिसर जो होते हैं उनके पास ये सब चीज़ें डाला जाता है। बैलेटिंग यूनिट को मतदाताओं द्वारा मत डालने के लिए वोटिंग कंपार्टमेंट के भीतर रखा जाएगा। इसमें ये सारी चीज़ें, नाम, चिन्ह, ये सब चीज़ें इसमें लिखा रहेगा और जिसको भी वोट डालना चाहते हैं आप उनको जाकर के आप वोट डाल सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे देखिए, ये समस्या जो पहले हुआ करता था, कागज़ पर स्टाम्प डालते थे, अब क्या होता था ना कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये तस्वीर, चलिए इसी में देखते हैं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर वॉलेट है और पेपर पर होता था तो स्टाम्प देना होता था। अब यहाँ पर स्टाम्प यहाँ पड़ना चाहिए था, लेकिन गलती से मान लीजिए यह ऊपर भी चला गया, ठीक है, तो यह क्या होता था, इनवैलिड हो जाता था, यानी कि वह जो है बेकार मत हो गया, उसकी गणना नहीं की जाती थी। तो अगर आप पूछेंगे, अपने पापा से पूछेंगे, दादाजी से पूछेंगे, चूंकि उन लोगों को इस तरह के वोटिंग करने का अनुभव रहा है, तो वो बताएंगे कि हाँ बहुत सारे वोट जो है वो बेकार चले जाते थे। लेकिन जब से EVM आया है तब से इस बात की संभावना बेहद कम हो गई है, क्योंकि जाकर के आपको क्लिक करना है। यदि मान लीजिए कोई मतदाता जाते हैं, आप कहेंगे देखिए हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तकनीकी रूप से साक्षर नहीं है, है ना, तो उनके लिए क्या दिक्कत हो सकती है कि यहाँ जाने पे, तो किसी भी प्रकार का इस तरह से दिक्कत नहीं होता है। वहाँ पर जो लोग होते हैं जो मत देने जाते हैं, यदि जानकारी नहीं होता है तो उससे पूछ करके कि किस तरह से हमें काम करना है वह बता देते हैं और उसके अनुसार वह जो है अपने कैंडिडेट को मत दे देते हैं। तो ये नया तरह का एक सिस्टम आया और इससे देखा गया कि चुनाव में बहुत अधिक सुधार देखने को मिला, पारदर्शिता इससे देखने को मिला और एक तरह से कह सकते हैं कि प्रशासनिक दृष्टिकोण से यह बहुत बहुत बेहतर हुआ। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर अभी भी बैलेट पेपर से ही इलेक्शन होता है। बहुत सारे यूरोपियन कंट्री हैं, डेवलप्ड कंट्री हैं, और ये कई बार तर्क भी दिया जाता है, जब देश में ये तर्क दिया जाता है कि EVM से चुनाव नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह मसला आता है कि EVM हैक हो सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर यह तर्क दिया जाता है कि जैसे कि जर्मनी वगैरह में अभी भी इलेक्शन जो है वह बैलेट पेपर से होता है। लेकिन अब एक बात समझिए, जर्मनी की जनसंख्या जरा देखिए और भारत की जनसंख्या देखिए, अपने आप में समझेंगे भारत में 97 करोड़ के आसपास जो है वह मतदाता है। आप सोच सकते हैं जहाँ जिस देश में इतने मतदाता होंगे तो जाहिर सी बात है बैलेट पेपर से चुनाव कराना फिर थोड़ा सा मुश्किल काम होगा और धांधली की भी समस्या बनी रहेगी। तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान में रख के किया गया और अभी तक ये पुष्टि नहीं हो सका है, सच कहें तो, कि EVM हैक हुआ है। घटना कई बार चुनाव आयोग ने लोगों को ओपन चैलेंज दिया, कई पार्टियों को दिया, लेकिन वे ऐसा नहीं कर पाए, ठीक है। अब देखिए समय के साथ जैसा मैंने कहा EVM को लेकर के लगातार विवाद चलता रहा। जब EVM को लेकर के बहुत विवाद चला, और विवाद क्या, लोगों का कहना था कि हमने वोट दिया पार्टी ए को और जो है जब हमने यहाँ क्लिक किया पार्टी ए को, लेकिन हमारा वोट जो है पार्टी सी पर चला जाता है।
यानी कि EVM को हैक कर लिया गया, ठीक है, हमने इनको वोट दिया और वोट ट्रांसफर इनको अपने आप हो जा रहा है, तो ये आरोप था। तो लोग कहते थे हम तो देख नहीं पा रहे हैं किस तरह से हो रहा है। फिर एक तरह का नया सिस्टम लाया गया जिसको VVPAT कहा गया। यह भी जो है आप कह सकते हैं EVM के साथ इसे जोड़ दिया गया। अब इसकी क्या कहानी है जरा इसको समझते हैं। देखिए, इसका जो पहली बार इस्तेमाल किया गया था वह सितंबर 2013 में नागालैंड के नोकसेन विधानसभा में चुनाव हुआ था, वहां से इसकी शुरुआत की गई। यानी कि VVPAT की अगर उम्र की बात करेंगे तो यह बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है। इसकी आयु जो तकरीबन है वह आप कह सकते हैं 11 साल का है, क्योंकि 2013 से हुआ था और 2024 अभी चल रहा है, तो 11 साल का ही है। लेकिन इतने कम वक्त में VVPAT ने अपनी प्रतिष्ठा बहुत स्थापित कर लिया। यानी कि EVM को लेकर के जो विवाद था VVPAT के आ जाने के बाद बहुत हद तक यह दूर हो गया है। कैसे, मैं अभी आपको बताता हूं। यह भी एक मशीन होता है, जाहिर सी बात है, जिसे EVM के साथ जोड़ दिया जाता है। अब जैसे मैंने आपको कहा था कि EVM में दो यूनिट होगा, एक तो जो वैलेट यूनिट होगा, जो मतदाता जहां पर जाएंगे कमरे में और वहां जाके वोट डालेंगे। दूसरा मैंने कहा था कंट्रोल यूनिट होगा, तो कंट्रोल यूनिट ये हो गया जो कहां पर होगा, पीठासीन अधिकारी के पास होगा। तो दो यूनिट तो EVM का हो गया। तीसरा, पारदर्शिता लाने के लिए VVPAT की बात की गई, तो VVPAT जो होता है वह ये हो गया आपका, ये वाला, तो यानी कि तीसरा ये हो गया, ठीक है। अब देखिए VVPAT में क्या मुख्य फंक्शन होता है इसे समझ लीजिए। जब यहां पर मान लीजिए किसी व्यक्ति ने पार्टी ए को अपना मत दिया, यहां पर इस पर क्लिक किया, ठीक है, तो पीठासीन अधिकारी के पास है, वहां भी ये चीजें समझ में आ गई। और इसने जब दिया तो आरोप था कि मेरा वोट ट्रांसफर हो रहा है, यानी कि हम देख नहीं पा रहे हैं किसको जा रहा है। तो यहां पर एक तरह समझिए प्रिंटिंग प्रेस जैसा ये कुछ काम करता है। यहां पर एक शीशा लगा होता है, ग्लास होता है, और ग्लास के अंदर से इसमें एक पर्ची आता है। जैसा ये पर्ची आपको दिख रहा है ना, तो इस पर पर्ची आएगा और यह पर लिखा रहेगा कि आपने किस उम्मीदवार को वोट दिया है, प्रॉपर उस उम्मीदवार का नाम भी लिखा होता है, साथ ही यहाँ पर चुनाव चिन्ह भी दिया रहेगा। दोनों चीजें आपको मिल जाएगा। यानी कि जैसे ही आपने ये क्लिक किया आपको यहाँ पर एक पर्ची भी आएगा, ठीक है, उस पर उम्मीदवार का नाम भी लिखा रहेगा, चुनाव चिन्ह भी रहेगा, और यह सात सेकेंड तक स्क्रीन पे दिखेगा। कितने देर तक दिखेगा? सात सेकेंड तक, ठीक है। इंजीनियर जो है इस तरह से डिजाइन जैसे इसका करते हैं ना, तो इंजीनियर क्या करते हैं इसमें डिजाइन, पहले सबका नाम, क्रम संख्या लगा दिया, चुनाव चिन्ह लगा दिया, नोटा को सबसे नीचे रख दिया, और उसके हिसाब से इसको जो है इससे कनेक्ट कर दिया जाता है केबल के थ्रू। और यहाँ पर जब वोट डालते हैं तो यहाँ पर एक पर्ची ऐसे करके निकल के आएगा, हालांकि वो ग्लास के अंदर रहेगा, आप उसे निकाल नहीं सकते हैं, ठीक है, आप उसे लेकर के अपने घर नहीं जा सकते हैं, समझ रहे हैं। ये आप बस यहाँ पर देख सकते हैं, ये ट्रांसपेरेंट होता है, यानी कि ग्लास के अंदर से आप देख सकते हैं कि आपने अमुक व्यक्ति को वोट दिया और एक उसी पर्ची पर लिखा रहेगा कि उसका चुनाव चिन्ह क्या है। ये सात सेकंड तक दिखेगा डिस्प्ले पे, उसके बाद जो है यह एक बॉक्स में जाकर के गिर जाता है, आप इसे ले नहीं जा सकते, बस ये ध्यान रखना। लेकिन आपको पुष्टि हो जाएगा कि अच्छा हमने अमुक पार्टी को, अमुक कैंडिडेट को अमुक चुनाव चिन्ह पर यह वोट किया था। ये मसला आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर यह विस्तृत जानकारी आपको मिल गई है। यह इस बात की पुष्टि करेगा कि मतदाता के रूप में आपने जिस उम्मीदवार को वोट किया है उसी को वो वोट गया है, यानी कि हैक नहीं हुआ है, आपका मत जो है किसी और के पास नहीं चला गया है, ठीक है। VVPAT से एक पर्ची निकलती है जो मतदाता को यह बताती है कि आपका वोट किस कैंडिडेट को गया है। इसकी चर्चा हमने पहले कर लिया। उस पर नाम भी होता है, चुनाव चिन्ह भी लिखा रहता है, कांच का लगा रहता है, सील बंद रहता है, ये सारी चीज़ें हमने बात कर ली। सात सेकंड तक रहेगा। यहाँ पर ये देखिए, सिर्फ पोलिंग अधिकारी ही VVPAT की इस पर्ची को देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बातें क्लियर हो गया। चुनाव की मतगणना के वक्त किसी भी तरह का यदि विवाद की स्थिति हो जाता है तो इन पर्चियों की भी गणना की जाती है। जैसे कि मान लीजिए हम एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, एक पोलिंग बूथ है और उस पोलिंग बूथ पे 100 वोट है, ठीक है। और जो है मान लीजिए यहाँ पर पांच पार्टी है, पांच पार्टी अलग अलग पार्टी है, तो किसी जो सबसे बड़ी पार्टी वहां साबित हुई उसको 35 वोट मिला और दूसरे नंबर पे जो पार्टी आई है उसको 34 वोट मिला और बाकियों को इसके अलावा बाकी पार्टियों को वोट मिला है। अब इस पार्टी का चुनाव का जो आप कह सकते हैं कि जो गणना हो जाता है मतों का, इस पार्टी का ये आरोप है, इसको रख लीजिए पार्टी ए और इसको कर दीजिए पार्टी बी। तो पार्टी बी का यह आरोप रहता है कि गलत मतगणना हुआ है, ठीक है, या यहाँ पर यह इनका कहना होता है कि संभव है कुछ मशीन के साथ छेड़छाड़ किया गया है, हमें यकीन नहीं है, हमें फिर से बताइए। उस स्थिति में क्या होगा, ये जो पर्ची है, मैंने कहा था पर्ची आप घर नहीं ले जा सकते हैं, पर्ची जो है रिटर्निंग ऑफिसर के पास रह जाता है, वहीं पे जमा रहता है। तो आपको क्या होगा कि उस पर्ची के साथ मिलान किया जाएगा कि कितना वोट गया था, ठीक है। और उस मिलान करने में देखिए ये सारे काम किए जा रहे हैं ना, इस मिलान करने में पूरी जानकारी आ जाएगी कि हाँ चौंतीस पर्ची ही था, और तो हो जाएगा कि हाँ चौंतीस बार जो है इस अमुक व्यक्ति के चुनाव चिन्ह पर क्लिक किया गया था। इनका अगर मैच कर जाएगा कि 35 पर्ची है तो यहाँ भी ये काम बन जाएगा। यानी कि इस पर्ची को रख लिया जाता है कि बाद में किसी तरह का यदि विवाद होता है तो उससे उसको मैच कर लिया जाए, ठीक है। अब देखिए कई बार ये जो आरोप लगते रहता है कि फिर से हमें बैलेट पेपर से इलेक्शन करवाना चाहिए, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में भी इसको लेकर के कई बार याचिका दायर किया गया, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा करने से मना कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने सिरे से खारिज कर दिया। चुनाव आयोग के पास बहुत सारी पार्टियां पहुंची, चुनाव आयोग ने ओपन चैलेंज दिया सभी पार्टियों को कि ये रहा EVM और आइए आपको दुनिया भर में जहां से इंजीनियर मंगवाना है मंगवा करके इसको हैक करके दिखा दीजिए, लेकिन कोई भी पार्टी इस तरह से कर नहीं पाई। तो आज की कहानी यही है कि हमारे देश में जब भी चुनाव होता है, चाहे वह लोकसभा का चुनाव हो चाहे विधानसभा का चुनाव हो, वह चुनाव जो है वह इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से होता है और साथ ही अब उसमें नया 2013 से VVPAT भी शामिल कर दिया गया है ताकि गलतियां ना हो सके और यदि आपको कोई शंका है तो उसका निवारण भी हो सके। अब आप इस पर क्या सोचते हैं, क्या आने वाले चुनाव जो है EVM मशीन से होना चाहिए या आपको भी लगता है कि नहीं बैलेट पेपर से होना चाहिए, थप्पा लगा करके बॉक्स में हम गिराएंगे क्योंकि EVM हैक हो जाता है? ऐसा यदि आप सोचते हैं तो अपने विचार जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। क्या आप वाकई मानते हैं कि EVM हैक हो सकता है? आपके जो भी विचार हैं हमें इस विचार से भी अवगत कराइए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, दूसरे लेक्चर में दूसरे मुद्दे के साथ आपसे जुड़ूंगा। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.